इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री राजेंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती ममता जैन, सुपुत्र श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, भरत जैन, पारस जैन सपरिवार।
आदि से की गई है। कैसी व्यवस्था? एक बहुत अच्छी पंक्ति और एक दृष्टांत के साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ, चाहे वो युवा आपके घर का हो चाहे घर के बाहर का हो, आप लोग भी सुनना और जो युवाओं के संरक्षक हैं वो भी सुने। एक लड़का अपने फ्रेंड सर्कल में रहते हुए कुछ मार्ग भटक गया। हम तो एब्रॉड जो बोलते हैं ना, एब्रॉड का मतलब एब रोड, जैसे नॉर्मल एब नॉर्मल, ऐसी रोड एब रोड, जो रोड यानी मार्ग पे नहीं है उसका नाम एब रोड, उसका नाम भी एब्रोड है, और जो मार्ग पे नहीं उसका नाम भी एब्रोड है। और जो एब्रोड जा करके और एब्रोड होना चाहता है उसी के लिए मार्ग भटकना माना जाता है। तो भटक गया थोड़ा सा, और भटका ऐसा कि पहले धीरे धीरे इस पे था, फिर धीरे धीरे इस पे था, फिर कुछ और भी होने लग गया। अब जब होने लग गया, लेकिन उसको पिता, उसके पिता को अपने बेटे पर पूरा विश्वास है। एक बार उस पिता के मित्र ने कहा कि जनाब, कुछ पता है कि आपके साहबजादे क्या गुल फरमाते हैं? क्या गुल फरमाते हैं? थोड़ा सा देखा भी करो, आंख पे पट्टी तो नहीं है, लेकिन मोह की पट्टी बहुत कुछ देखने से अपने आप को दूर करती है। मोह की पट्टी को उतारो और पता करो कि क्या करता है। नहीं नहीं, रात को ग्यारह बारह बजे घर में आ ही जाता है। जब नौ दस बजे तक बिजनेस करता है, उसके बाद दो तीन घंटे उसको तो लगते ही हैं कि फ्रेंड सर्कल तो होनी चाहिए कम से कम। तो उसकी मित्र की बात को सुन करके भी उन्होंने नज़रअंदाज कर दिया। एक दिन जब हद हो गई तो मित्र तो मित्र होता है, अपने मित्र का किसी भी रूप में बुरा हो रहा हो उसका भला करने का प्रयास करता है। तो उसका बेटा जो गलत रास्ते पे जा रहा था वो पहुंच गया। आज तुम्हें अपनी मोह की पट्टी अलग करनी ही पड़ेगी और मेरे साथ चलना पड़ेगा। कहाँ? जहाँ है तुम्हारा साहबजादा, मैं भी साथ में चलूँगा। चलो जाते हैं। वो सोच रहा था अच्छा कहीं गया होगा स्वाध्याय करने के लिए। हाँ, क्योंकि इतने संस्कार दिए हैं बचपन से, संस्कार कहाँ गलत तो है नहीं। और मुझे अपने आप पर विश्वास भी है और मेरे बेटे पर भी विश्वास है। जब वो चला गया और जाने के बाद जब वहाँ पहुँचता है तो क्या देखता है, एक पब में बैठा हुआ था। पब तो समझते हो, और एक मेज थी और उस मेज के चारों तरफ फ्रेंड्स बैठे थे। और आजकल तो फ्रेंड सर्कल पूरी तब होती है जब उसमें अगेंस्ट जेंडर जेंडर वाले फ्रेंड शामिल हो जाएं, है ना, समझते हो ना। फ्रेंड सर्कल और फ्रेंड्स में अंतर है। सर्कल आज के समय में पूरी तभी मानी जाती है जब उसमें अगेंस्ट जेंडर वाले फ्रेंड शामिल हो जाएं। बात समझ में आ रही होगी आपके लिए। तो बैठे थे, सर्कल में बैठे थे, सर्कल ही था वो। हाँ, अब इतने में क्या देखता है, नहीं नहीं देखो भले साथ में बैठा है वो, कुछ कर तो नहीं रहा ना। अभी भी मोह की पट्टी पिता की बेटे को देख करके बंधी हुई है। लेकिन जब उसने देखा कि हाथ में प्याला भी उठा लिया उसने, अरे हो सकता है सर्कल है, दूसरे को दे रहा हो, लेकिन जब देखा कि दूसरी तरफ ऐसे हाथ ना बढ़ करके ऐसे बढ़ रहे हैं, तो फिर थोड़ा सा सदमा सा लगा। इतने के बाद जैसे ही वो मुख के पास ले गया और देखते लाते लेते उसकी दृष्टि अपने पिता पे पड़ गई। पिता भी बहुत बहुत चक्कर रह गया, ऐसे कैसे संभव है। लेकिन जैसी दृष्टि उसकी पिता पर पड़ी, आजू बाजू वो देखता है कुछ मिल जाए छुपने के लिए, तो कुछ नहीं मिला तो एक तिनका मिल गया। उसने तिनके को उठाया और ऐसा कर लिया अपने पिता को देख करके। इतने में वो पिता अपने मित्र से कहता चलो यहाँ से भागो। अरे देख लिया ना अपने बेटे को, बहुत ज़्यादा उस पर विश्वास करते थे, इसलिए कहते हैं अति विश्वास खतरनाक होता है। नहीं नहीं वो बाद में समझेंगे, तुम चलो यहाँ से। अरे मुझे ले जाने से क्या फ़ायदा, उसको ले चलो यहाँ से। नहीं नहीं अपन चलो यहाँ से। देखो एक पिता, एक इज्जतदार पिता और एक कर्तव्यनिष्ठ पिता की क्या जिम्मेदारी बनती है आप देखो। बोले चलो यहाँ से। अरे उसको तो ले चलो। नहीं नहीं उसको तो मैं बाद में देखूंगा। बोले क्यों ऐसा क्यों कह रहे हो? बोले अभी उसके पास तिनके के बराबर शर्म बची है, कहीं ये तिनके के बराबर भी शर्म बेच बैठा तो वापस लौटने के चांस खत्म हो जाएंगे, इसलिए तिनके के बराबर शर्म उसको बचने दो, इसी को मैं ला करके वापस ले आऊँगा। बात समझ में आ रही है? तो युवाओं का यदि स्थितिकरण करना है तो उनके अंदर शर्म बची कि नहीं बची पहले ये देख लो। और दूसरा, यदि शर्म बची है तो उनको शर्मीला करने के लिए जग जाहिर होने से बचाओ। इसी को बोलते हैं उपगुहन। और उपगुहन किया जाता है तो इससे सबसे पहला विश्वास जीता जाता है, और जब विश्वास जीत लिया जाता है तो स्थिरीकरण अपने आप होने लग जाता है। उपगुहन का मतलब साधर्मी के दोषों को ढकना, और स्थितिकरण मतलब उनके दोषों को मुक्त करके उनको वापस रोल बैक यथास्थिति पर लाना। और ये दोनों बिना वात्सल के नहीं होते। अंदर वात्सल होगा तभी जाकर के उपगुहन और स्थितिकरण होगा, और जब ये तीनों जुड़ जाते हैं तो बाहर प्रभावना देखने को मिलती है। सम्यक दृष्टि के जो चार बाकी के अंग हैं ये पर आश्रित हैं, और प्रारंभ के चार अंग हैं निःशंकित, निकांक्षित, निर्विचिकित्सा और अमोह दृष्टि, ये स्वाश्रित हैं। ये हमारे यहाँ व्यवस्था अनादिकाल से दे रखी है, इसको आज की भाषा में हम आपको बता दिया। अगला, षोडशे वर्षे मित्रवत आचरित, कि आप अपने बच्चों का पालन करने जा रहे हो तो पाँच वर्ष तक तो उसको बहुत लाड़ प्यार करो।
अगले दस वर्षों में मतलब पाँच से लेकर पंद्रह तक ताड़ियत, उसमें लाड़ नहीं करना, उसमें ताड़ना। हाँ, पहले के चाहे वो शिक्षक होते थे चाहे वो कुछ भी हो, कान को ऐसा मोड़ते थे कि जब तक बुद्धि ना जाए तब तक छोड़ते नहीं थे, ऐसा। लेकिन जैसे ही वो सोलह वर्ष का हो जाए, मित्रवत आचरित, उसको मित्र के समान आचरण करो। अब हो ये रहा है कि दस पंद्रह साल तक लाड़ ही चलता रहता है, और जब वो लाड़ करके वो ऐसी कठोर मिट्टी बन जाता है, और फिर जब ताड़ने की कोशिश की जाती है तो कठोर मिट्टी को ताड़ोगे तो वो टूट जाती है। वो अंत निकलता है कि तुम अपना देखो, हम अपना देख लेते हैं, ऐसा। और कल्चर भी वही आ गई है, क्योंकि वहाँ पर तो जिस कल्चर में वो जी रहे हैं उन देशों में तो बारह वर्ष से ऊपर के बच्चों को तो यदि आपने अपने नियंत्रण में रखा तो अपराध माना जाएगा। इस कल्चर में जीने वाले आपके बच्चे हो गए हैं। तो ऐसे में बहुत संवेदनशील और नाजुक स्थिति होती है उनको ऐसा स्थिति पर लाने के लिए। ऐसा आपके दान, दान जो आहार दान की आप बात कह रहे हो, ये दान अंतिम आवश्यक है छह आवश्यकों में। देव पूजा, गुरु उपासना, स्वाध्याय, संयम, तप और दान। अब वो व्यक्ति जो कुछ गलत कर बैठा, पश्चाताप भी कर रहा है, लेकिन पश्चाताप करने के पश्चात मूल धारा में शामिल होने के लिए एकदम से अंतिम सीढ़ी पे क्यों आना चाहता है? प्रारंभ की पांच सीढ़ियां और भी हैं, उनको करके दिखाए, और उनको करके जब दिखाता है तो इसकी परमिशन और इसकी अधिकार की प्राप्ति गुरुओं के पास जाकर के मिलती है। फिर गुरु महाराज के पास जाए, अकेला ना जाए, जिनके सामने अपने जो चार पांच आवश्यक करता रहता है उन समाज के लोगों के साथ जब जाता है तो उसको योग विधि व्यवस्था के तहत उसको अधिकार मिल भी सकता है। मिले ही जरूरी नहीं, लेकिन मिल भी सकता है। लेकिन अधिकार मिल जाता है ऐसा मान करके कोई नया व्यक्ति गलती कर बैठे तो उसकी गलती और ख़तरनाक मानी जाएगी। अब प्रश्न आ ही गया है तो अब चूंकि बच्चों की मतलब की बात हम शुरू कर देते हैं। इन लोग के मन में यही होता है कि चक्रवर्ती भी तो छियानवे हज़ार लेकर आया था, जिनमें से बत्तीस हज़ार तो वहीं से आई थी। इनने भले ही कोई पुराण पढ़ा हो ना पढ़ा हो, लेकिन चक्रवर्ती पुराण पूरा पढ़ा है इनने। हाँ, मतलब की बात जल्दी समझ लेते हैं ये लोग। हाँ, अब देखो सबके चेहरे मुस्कान आ गई। चलो वो सोच ही रहते कि ये वाला विषय आ ही जाए महाराज। तो सुनो, चक्रवर्ती छियानवे हजार संभालने की क्षमता रखता है, जिनमें से बत्तीस हजार को जो विधर्मी भी थी। तो चक्रवर्ती वो होता है जो वो करता है, पूरे छह खंड के लोग वैसा करते हैं, सिर्फ मात्र उनकी रानियां ही नहीं, पूरे छह खंड के लोग वैसा करते हैं। और आपके पास एक को संभालने की कुवत नहीं है, वो छियानवे हजार जो संभाला है उसकी बराबरी करना चाहो, पहले छियानवे हजार ले आओ, फिर बत्तीस हजार तुम ले आना अलग से। दूसरी बात, एक अच्छा बात कह करके आप इस बात को मैं कहना चाहूँगा, आप लोगों के घरों में भी बहनें होती हैं, आप लोग भी अपने घर में जो बहन है यदि बड़ी हो रही है तो उसकी हर तरीके से निगरानी करते हैं, उसके हैंडसेट वगैरह सब पूरा चेक करते रहते हैं, उसके सामने भी कर लेते हैं और कई बार उसके एब्सेंस में भी कर लेते हैं। इसके बावजूद भी, और मान लो किसी से वो बात करती है, किसी के संपर्क में है, तो वो आपको धोखा दे करके कर सकती है, क्योंकि आप तो पूरी निगरानी कर रहे हैं। ऐसे ही आप जिससे बात करते हैं, सुनना, आप जिससे बात करते हैं उस घर में भी उस पर उतनी ही निगरानी रखी जाती है जितनी कि आपके घरों में आपकी बहनों पर। फिर भी यदि वो आपसे बात कर लेती है तो वो अपने माता-पिता को धोखा देकर करती है। अब सोचो, जिन माता-पिता ने 20 साल, 22 साल, 25 साल, जितने साल की वो है, जिन माता-पिता ने अपने बच्चों पर 20-22 साल का विश्वास किया, वो 20-22 साल का विश्वास भी घात कर सकती है आपसे मिलने के लिए, तो आपसे मिलने के बाद आपके 1-2 साल का विश्वासघात नहीं करेगी, क्या गारंटी है? लॉजिक की बात है ये तो। जो 20 साल का विश्वासघात नहीं है वो आपसे 2-3 साल का विश्वास, तो 4 महीने का विश्वास, जितना भी आपका विश्वास है भगवान जाने, नहीं तोड़ेगी, क्या गारंटी? इस लॉजिक के आधार पर यदि आप चलो तो दिमाग के तार झंझना जाएंगे कि कितनी बड़ी बात कह दी, क्योंकि वो विश्वास, आपका संबंध का आधार विश्वासघात है, ना कि विश्वास, क्योंकि संबंध विश्वास पे बनते हैं, विश्वासघात पे नहीं। और जिसका आधार ही, जिसकी कसौटी विश्वासघात के रूप में बनी है, उस पर आप विश्वास कैसे कर सकते हो? सोचने के लिए बहुत बड़ा पॉइंट है, जितना सोचोगे उतने दिमाग अलग का। नहीं नहीं महाराज जी, हम जिससे बात करते हैं वो तो बहुत विश्वास पात्र है, और यदि विश्वास पात्र है तो विश्वास पात्र अपने माता पिता की भी होगी, और जब माता पिता की विश्वास पात्र है तो उसके माता पिता अपना उसकी व्यवस्था करेंगे। दूसरा, एक तो पॉइंट ये हो गया। दूसरा, आप लोगों के माता पिता सिर्फ मात्र आपके इसी पॉइंट में या इसी प्रसंग में निर्णय देने के लिए तो आपके साथ घर में रुके हैं। ये तो उनको मालूम है घर कितना सही होता है, गृहस्थी कितनी अच्छी होती है, उन्होंने अपनी गृहस्थी जी के देख ली है। अब तो वो अपने गृहस्थी को छोड़ने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन घर में बच्चों को व्यवस्थित हो जाए इसलिए उनका इंतजार करते हैं। अब सुनो, वो इसलिए हैं कि आपके निर्णय में सहयोग कर सकें, और वो भी जीवन का अहम निर्णय है। आप ये लोग बोलते हैं ना, practice and experience makes man perfect. अब प्रैक्टिस तो आप कर रहे हो उसमें, लेकिन एक्सपीरियंस कहाँ से लाओगे? और जितना बड़ा एक्सपीरियंस उतना ही बड़ा परफेक्शन। अब जो निर्णय जीवन भर वाला है उसमें जीवन भरा परफेक्शन, जीवन भर वाला परफेक्शन चाहिए आपको, और जीवन भर वाला परफेक्शन तो जिसके पास सबसे अच्छा एक्सपीरियंस हो उसी से मिल सकता है। अब यदि आपने अपनी दो चार बार शादियां कर ली हो और फिर निर्णय लो तो कोई बात नहीं, नहीं है तो जिनने दो चार शादियां करा दी हों उससे निर्णय करवाओ तो अच्छी बात है, नहीं है तो practice and experience makes man perfect वाली बात गलत साबित हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? ये भी पॉइंट की बात है, लॉजिक वाली बात है। इतने बड़े जीवन का जोखिम वाला निर्णय लेते वक्त आप अपने आधार पर, वो आपके पास एक्सपीरियंस भी नहीं है, लेना चाहते हो तो ऐसे निर्णयों की कितनी सफलता होती है आप सर्वे करके देख लो तो समझ में आ जाएगा। महाराज जो अरेंज मैरिज होते हैं उनकी भी तो कई बार फेल हो जाते हैं, लेकिन अरेंज मैरिज में फेल होने के चांस इसलिए कम से कम होते हैं, इसलिए कम से कम होते हैं क्योंकि वो इतने लोगों के विश्वास के आधार पर विवाह को प्राप्त हुए हैं। कभी ना कहीं कोई भय रहता है कि देखो यदि मैं इनका विश्वास, भले ही तुम अपने पति का विश्वास तोड़ दोगी, लेकिन बाकी जिन्होंने आपके लिए संबंध बनवाया है उन सब का विश्वास तोड़ने में आपको कितने और क्रूर बनना पड़ेगा। तो क्रूरतम तरीके के आधार पर ही वो इस प्रकार का निर्णय लेती है। नहीं है तो इसमें तो कोई क्रूर बनने की बात ही नहीं, हम पहले ही बन चुके हैं इतने बार में, हमने संबंध भी बिना मर्जी के किया था, उसके बाद तोड़ना भी बिना मर्जी के हो जाएगा। इसलिए इस प्रकार के केसेस के डिवोर्स के चांस सबसे ज़्यादा होते हैं। हाँ, और भी समय आने में बता दिया जाएगा, सबके सामने पोल खोलना अच्छी नहीं मानी जाती। हाँ। जब भी जीवन में कुछ अपने श्रेष्ठ करने की बात आती है तो श्रेष्ठ करने के पीछे हम अपने कर्तव्य और अधिकार के बीच में संतुलन बनाना भी चाहते हैं। जैसे आप लोग आए, जिनालय में आए, साधु के समक्ष बैठे हैं और देवशास्त्र गुरु की आज्ञा पालन करने का विचार भी रखते हैं। ये बात अलग है कितना पालन कर पाते हैं अलग विषय है। और इसके पहले अभी जो बात कही हमने, ये बात इसीलिए कही क्योंकि इन बातों पर सही तरीके से सही तरीके से मंथन नहीं होने के कारण ही गुमराह राह जल्दी बढ़ जाती है। मतलब युवा वर्ग जो गुमराह होता है इन्हीं बातों की सही मंथन नहीं करने के कारण हो रहा होता है। दूसरा, यूं तो हर व्यक्ति का लक्ष्य वही है जो लक्ष्य aadinath ने पाया, जो लक्ष्य शांतिनाथ ने पाया और जो लक्ष्य पार्श्वनाथ ने पाया। यहाँ कितने लोग हैं जो ये नहीं चाहते कि हमें भी एक दिन भगवान बनना है? ये बात अलग है कि अभी हमारा वो समय नहीं आया। या कुछ लोग ये कहते हैं कि अभी पंचम काल है, ये पंचम काल में मोक्ष नहीं मिलता, इसलिए जब मिलेगा तो हम देख लेंगे। तो कुछ लोग ये कहते हैं कि ठीक है, अब जिनको नहीं मिलता कोई बात नहीं, हम चल के देख लेते हैं। तो ये सब कवायद के बीच में सही निर्णय कर पाना बहुत कठिन होता है। Even every correct decision is wrong when it was taken too late. हर वो सही निर्णय गलत साबित होता है जब वह देरी से लिया जाता है। Because justice delayed is justice denied also.
न्याय में यदि देरी होती है तो उस न्याय को खारिज कर दिया जाता है। ये न्याय का सिद्धांत है। वो निर्णय किस काम का जो देर से आए, तब तक तो पूरा काम ही हो चुका। सामने वाला जो फरियादी है, जो आपसे निर्णय और न्याय चाहता है, वो तो अपराधी सिद्ध हो चुका, और अपराधी सिद्ध होने के पश्चात उसको न्याय मिल भी जाए तब अपराधी को न्याय तो तब अपने आप मिल जाता है जब उसके अपराध की सजा पूरी कर लेता है। सजा पाने के बाद उसको न्याय मिला, किस काम का न्याय? ऐसे ही हम सब इस संसार में सजा पाने के बाद यदि न्याय की कटघरे में पहुंचते हैं तो किस काम का?
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री राजेंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती ममता जैन, सुपुत्र श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, भरत जैन, पारस जैन सपरिवार।